जय हिंद दोस्तों, Upsc hindi में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और एक बहुत ज़बरदस्त डाउट था जो मैंने एक वीडियो बनाया था प्रॉपर कि आपको पूरे साल की स्ट्रेटजी क्या रखनी है, खासतौर पे जो हमारे एस्पिरेंट 2024-25 के हमारे मित्र हैं जो तैयारी कर रहे हैं। तो मैंने ये वीडियो में बताया था कुछ दिन पहले, एक मेंटरशिप नाम से प्रॉपर प्लेलिस्ट है, वहाँ पे आप देख सकते हैं। मैंने बताया था कि एक साल की स्ट्रेटजी क्या होगी, क्या प्लानिंग होगी, एक साल में कैसे आपको तैयारी करनी है। तो वहाँ मैंने आपसे बताया था कि भैया देखो, एक साल में जो आपको तैयारी करनी है उसमें सबसे पहला है कि आप तीन से चार महीने ncert पढ़ें। ncert पढ़ने का तरीका मैंने उसी वीडियो में बताया था और मैंने आपसे ये बात कही थी कि बर्डन बना के पढ़ाई नहीं करनी है। बहुत सारे यूट्यूब पे आप वीडियोस देखते होंगे जहाँ पे कहते हैं कि ये रट लो, ये रट लो, ये रट लो, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। मैं इस बात के एकदम खिलाफ हूँ। मेरा मानना है कि आपको ias बनना है, आपको पीसीएस बनना है, आपको ऐसी नौकरी करनी है जिसमें आपका एप्टीट्यूड काम आता है, आपका अनुभव काम आता है और आपका चीज़ों को लेके जो आपके कॉन्सेप्ट हैं, जो आपकी समझ है, वो काम आती है डिसीजन मेकिंग में। रटने से कभी आप एक बढ़िया ias, बढ़िया पीसीएस नहीं बन पाएंगे, ये मेरा मानना है। इसीलिए मैं सजेशन ये देता हूं कि पढ़ाई को बर्डन के तौर पे नहीं लेना है। रटने बैठोगे एक बार ncert या कोई भी किताब तो आप उसको एज अ बर्डन उठा लोगे और फिर वो आपके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा और प्रोसेस बहुत ज़्यादा खतरनाक कर देगा। मेरा खुद का भी एक्सपीरियंस है, मैंने दो बार ias का इंटरव्यू दिया हुआ है, पीसीएस 2020 में मैं ऑलरेडी सेलेक्टेड हूँ, तो और मेंस मैंने चार चार बार तो दोनों के प्रॉपर लिखे हुए हैं सही तरीके से। तो मेरा खुद का भी एक्सपीरियंस है कि मैंने कैसे पढ़ाई को मैनेज किया है और कैसे मैं हमेशा चिल मूड में रहता हूँ। तो मैं वही बात आपको भी यहाँ पे समझाने आया हूँ। ncert की जो लिस्ट है वो आपको UPSC Hindi for CS, UPSC Hindi for CS ये चैनल है, यहाँ पे देखेंगे तो आपको मिल जाएगी। तो अगर आप ये देखने वाले हैं तो आपको वीडियो देखने की जरूरत ही नहीं है, ये लिस्ट देख लीजिए, आपको प्रॉपर पता चल जाएगा कौन कौन सी ncert पढ़नी है। बस एक बात ध्यान रखिएगा जो मुझे बताना है कि ncert को बर्डन आपको नहीं बनाना है, ठीक है, बर्डन नहीं बनाना है। मैंने पहले समझाया तीन से चार महीने में केवल और केवल रीडिंग करके ncert आपको खत्म करनी है। केवल रीडिंग करिए, ncert खत्म कीजिए। एक जो मामला यहाँ पे उठता है कि सर कौन सी ncert खरीदें, ओल्ड खरीदें या न्यू खरीदें, ये बहुत वर्सेस क्वेश्चन आता है, बार बार लोग पूछते हैं। मेरा आपको यही सजेशन रहेगा, आप न्यू ncert लीजिए, प्रॉपर लेटेस्ट, जो सबसे लेटेस्ट है, पीडीएफ ऑफ ncert.nic.in, इस वेबसाइट पे आपको पीडीएफ भी प्रॉपर मिल जाएगी सारी ncert की। मैं कहूँगा अब जो अपडेटेड ncert है वो लीजिए, उसमें बहुत सारे डेटा, बहुत सारी चीज़ें अपडेटेड हैं। और जो नए जो यूपीएससी यूपीपीसीएस का जो पैटर्न है 2013 के बाद पूरा जो चेंज हुआ है, उसमें नई ncert को फोकस किया जाता है। पुरानी ncert बहुत ज़्यादा महत्व नहीं रह गया और बहुत ज़्यादा भारी किताबें पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो लिस्ट क्या है इसको आप देख लीजिए। हिस्ट्री के लिए आपको क्या क्या लेनी है, तो छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह ये किताबें आपकी हिस्ट्री के लिए हैं। तो छः से लेकर बारह तक की हिस्ट्री की किताबें आपको लेनी है। यहाँ पे प्रॉपर स्क्रीन पे फोटो भी लगी हुई है, ये पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसी तरह से ज्योग्राफी की भी सारी पढ़नी है आपको, पूरी छः से लेकर बारह तक ज्योग्राफी भी सारी पढ़नी है, ठीक है। जैसे क्या होता है, कई कई बार आप ज्योग्राफी ऑप्शन लेते हैं, तो जब ऑप्शन लेते हैं तो मानव भूगोल के मूल सिद्धांत ये आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। ज्योग्राफी ऑप्शन नहीं भी लेते हैं, खासतौर पे अगर आप यूपी पीसीएस दे रहे हैं, यूपी पीसीएस फोकस्ड हैं, तो आप देखेंगे जो बहुत सारे मेंस में क्वेश्चन आते हैं कि ग्रामीण ग्रामीण क्षेत्रों में आवास के प्रकार, सेटलमेंट से रिलेटेड जो प्रश्न आते हैं, वो सारे आपके मानव भूगोल के मूल सिद्धांत से मिलते हैं, तो आप ये ले सकते हैं। प्रीलिम्स में भी बहुत सारे जो प्रश्न आते हैं प्रीलिम्स में कि ये कॉन्सेप्ट किसका है, जैसे कई बार ऐसा स्टेटमेंट दे देता है कि मानव प्रकृति के धूल का भी धूल कण है, यूपी पीसीएस प्रीलिम्स में खासतौर पर, तो ये आ, किसने कहा, तो आपको पता है कि ये चर्चिल सैंपल ने कहा, तो वो ये मानव भूगोल के मूल सिद्धांत नामक जो एनसीईआरटी है वहां पर दी हुई है। तो मानव भूगोल को इग्नोर नहीं करना है, तो छह से लेकर बारह तक सारी आपको पढ़नी है, भले से आपका ऑप्शनल हो चाहे ना हो, ये आपको रीड करना है। इसी तरह से पॉलिटी भी आपको सारी रीड करनी है। पॉलिटी और इंटरनेशनल रिलेशंस यहाँ पे साथ में है, ठीक है, क्योंकि बहुत सारी चीजें ऐसी हैं, जैसे आप देखेंगे समकालीन विश्व राजनीति, ठीक है, समकालीन विश्व राजनीति अगर आप देखेंगे तो ये प्रॉपर, ये आपको जो करंट में हम लोग आईआर पढ़ते हैं, इंटरनेशनल रिलेशन पढ़ते हैं, तो इंटरनेशनल रिलेशन पढ़ने के लिए ये वाली किताब plus current affairs more than sufficient है, और कुछ नहीं पढ़ना है तो ये भी छह से बारह तक की सारी एनसीईआरटी पढ़नी है। और दोस्तों अगर आपको एनसीईआरटी पढ़ने में दिक्कत आ रही है और आप चाहते हैं कि प्रॉपर प्री और मेंस से जोड़ते हुए एनसीईआरटी पढ़े, अगर आपके दिमाग में है कि यार एक बार मुझे एनसीईआरटी पढ़नी है, चार पांच महीने में खत्म करनी है, प्री और मेंस को जोड़ते हुए पढ़नी है कि किस तरह से प्रीलिम्स के क्वेश्चन बनते हैं, मेंस में कैसे क्वेश्चन आते हैं, मेंस में क्वेश्चन आएंगे तो लिखेंगे क्या, तो आप Upsc hindi का एनसीईआरटी बैच ज्वाइन कर सकते हैं, फाउंडेशन बैच। ये दोस्तों केवल और केवल पच्चीस सौ रुपए में, अभी सबसे बेस्ट प्राइस ये चल रही है, पच्चीस सौ रुपए में पूरे एक साल का सब्सक्रिप्शन है। प्रॉपर टाइम शेड्यूलिंग के हिसाब से आपको एनसीईआरटी की क्लासेस अपलोड की जाएंगी कि आपको बर्डन भी ना बने, और गारंटेड है आपको एक भी नोट्स बनाने की जरूरत नहीं है, केवल लेक्चर आप सुन लेंगे, अगर लेक्चर सुन लेंगे तो आपका खत्म हो जाएगा। हमने क्या किया अभी रिसेंट में एक नया ऑफर इंक्लूड किया है एनसीईआरटी के साथ, इस पच्चीस सौ रुपए में ही एनसीईआरटी के साथ हम सौ घंटे की special special prelims focused classes भी उसमें प्रोवाइड करा रहे हैं। तो रिवीजन क्लासेस हैं बेसिकली सौ घंटे की स्पेशल prelims फोकस्ड, तो ये आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण हो सकता है, सिलेक्शन के लिए आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। ये टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा और आप इस नंबर पे, ये जो नंबर इधर मैं सर्किल कर रहा हूँ nine five one nine seven eight double zero seven, यहाँ पे कॉल या व्हाट्सएप करके आप डिटेल्स प्राप्त कर सकते हैं एनसीईआरटी बैच से रिलेटेड। इकोनॉमिक्स के लिए आपको क्या पढ़ना है, नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ की एनसीईआरटी आपको इकोनॉमिक्स के लिए पढ़ना है। इसमें बेसिकली जो डेटा पुराना है उसको इग्नोर करके आगे बढ़ना है, ठीक है। इसी तरह से सोशियोलॉजी के लिए केवल इलेवेंथ और ट्वेल्थ की सोशियोलॉजी आपको पढ़नी है, तो सोशियोलॉजी केवल इलेवेंथ और ट्वेल्थ। इसमें आप देखेंगे साइंस, ये सबसे महत्वपूर्ण है। साइंस, साइंस आपको छह से दस तक की सारी रीड करनी है, छह से दस तक की सारी रीड करनी है। लेकिन इलेवेंथ और ट्वेल्थ, अब भाई इलेवेंथ और ट्वेल्थ तो जब मैं I I T JEE की तैयारी कर रहा था तब मैंने साइंस पढ़ी थी एनसीईआरटी, आप आईआईटी जेईई की तैयारी तो कर नहीं रहे, तो इसमें कुछ चैप्टर्स हैं, जैसे आप देखोगे इलेवेंथ में रसायन विज्ञान में जो रसायन विज्ञान है उसका अध्याय चौदह, तो चैप्टर नंबर चौदह आपको पढ़ना है। इस तरह से बायोलॉजी में चैप्टर फोर और फाइव आपको पढ़ना है, तो सारी नहीं पढ़नी है, केवल ये तीन चैप्टर्स इलेवेंथ वाले में पढ़ना है। इस तरह से ट्वेल्थ वाले में रसायन विज्ञान यानी केमिस्ट्री में आपको केवल चैप्टर सिक्सटीन पढ़ना है, बायोलॉजी में आपको आठ नौ दस और तेरह सोलह, तो ये आपको पढ़ना है बेसिकली। तो साइंस और इन्वायरमेंट का भी आपका अच्छा खासा पोर्शन इन चैप्टर से हो जाता है। आर्ट एंड कल्चर के आपको इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों की एनसीईआरटी पढ़नी है प्रॉपर, ठीक है। तो आप इसको देख सकते हैं। ये जो दोस्तों बैच है आप देखेंगे इस बैच में जो एनसीईआरटी का बैच है, तो मैंने किताबें आपको सारी बता दी हैं। जो एनसीईआरटी का बैच है आप देखेंगे प्रॉपर जो क्वेश्चन यूपीएससी यूपीपीसीएस में पूछे हुए हैं, डायरेक्ट किस तरह से प्रश्न पूछे हुए हैं, सब यहां पर बनाया गया है। आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं इस नंबर पे कॉल या वो करके। मेरे बारे में आप देख सकते हैं कि मैं आईआईटी रुड़की से पढ़ा भी हुआ हूँ प्रॉपर, है ना, और मैंने खुद उसमें एनसीईआरटी बैच में गाइडेंस दी है कि कैसे आप प्रिपरेशन करेंगे, कैसे आप मैनेजमेंट करेंगे। तो बहुत शानदार वो क्लासेस हैं, आप उसको ज्वाइन भी कर सकते हैं, नहीं तो आप ये लिस्ट लेके खुद भी पढ़ सकते हैं। कोई और प्रॉब्लम हो, कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में बताइए। 2024-25 की आप तैयारी कर रहे हैं तो मैं प्रॉपर आपको हेल्प करूंगा। आपको इस जो आपकी यात्रा है सिविल सर्वेंट बनने की, मैं हमेशा सपोर्ट उसमें करता रहूंगा। जय हिंद, जय भारत।